गुड बॉर्णिंग दोस्तों दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम ये जानेंगे कि LIC का IPO आने वाला है तो LIC अपने जो कस्टमर है उन्हें IPO में इन्वेस्ट करने के लिए प्रफेरंस दे सकती है उसके लिए उनका जो PAN है वो LIC की już होना चाहिए और जो होलडर है जोने LIC की पॉलसी ले रखी है उनका एक डीमेट अकाउट होना चाहिए तो लोगोंने डीमेट अकाउट होला है जिन्होंने अभी डीमेट अकाउट नहीं खुलाया और जो LIC के IPO में इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो लोग मुझे मेरे परसनल मुवाइल नंबर 9888-5387-611 पर कंटक्ट भी कर सकते हैं और हम अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो के ऊपर ही आपको अप स्टॉक के साथ डीमेट अकाउंट खोलने का लिंक मिल जाएगा वहाँ से आप अपना डीमेट अकाउंट खोल सकते हैं दो दिन में एक्टिवीट हो जाएगा दोस्तों ये बड़ी गोल्डन ओपर्चिनुटी है क्योंकि अगर LIC पॉल्सी होल्डर को IPO में इन्वेस्ट करने के लिए रिजर्वेशन देती है तो वो डेफिनेटली पहले जो पॉल्सी होल्डर है उनको उस IPO में इन्वेस्ट करने का मौका मिलेगा फिर वो मार्केट में लांट होने के बाद औरो को अबलेवल होगा तो इसके लिए आपका एक डीमेट अकाउंट है जो मैं 10 मिनट में मेरा टेक्निकल स्पोर्ट आपके साथ रहेगा आप मेरे को वर्टसप भी कर सकते हैं इसी मोबाइल नंबर पे 988-538761 पर अपना मोबाइल नंबर और इमेल आइडी दो चीजे वर्टसप करें मैं आपको टीबी भेज़ूँगा कनफर्म करने के बाद उसके बाद आपका अकाउंट खोलने का प्रोसेस वह आप खुद भी कर सकते हैं या मैं हेल्प कर दूँगा आपकी और 10 मिनट में आपका अकाउंट जो है वो ओपन हो जाएगा और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो मैं बताई रहा हूं आपको लिंक भी उपर मिलेगा वीडियो के जहां से आप अपना डीमेट अकाउंट अप स्टॉक के साथ खोल सकते हैं और मेरा टेक्निकल स्पोर्ट भी आपक दोस्तो जो एलाइसी की पॉल्सी होल्डर है वो अपना पैन कैसे रेजिस्टर करेंगे सबसे पहले आपने लाइसी जस्ट गुगल में लाइसी डालना है वैसे जो प्रॉपर वेबसाइट है लाइसी इंडिया. इन है इस पर जाने के बाद आप जैसे ही किलक करते हैं कर सकते हैं देखें दोस्तो क्या दिखा रहा है अटेंशन में है कीप यवर पैन कार्ड हैंडी अलॉंग विद दा लिस्ट ऑ पॉलसी आपने जो पॉलसी कराई है वह पॉलसी और पैन कार्ड साथ में रखना है आपका मुवाइल नमबर जो पॉलसी पर अपडेट होना चा branch में जाकर या अपने agent को call करें और अपना mobile number update करा लें और क्योंकि ये चीज़े required रहने वाली हैं आपका पैंत तभी register हो पाएगा अगर branch में आपका mobile number update है फिर mobile number to be entered फिर after submitting the forum the message will be shown on the successful registration request for DMAT information click here तो DMAT आप असल में जो charges को लेकर है वो काफी ज्यादा रेते हैं तो आप मेरे से contact कर सकते हैं और मैं आपका पूरा help करूंगा यहां पर आपने अपना date of birth पर देना है email ID pen number और जैसे pen card पर आपका पूरा नाम है mobile number है और policy number यहां भर देना फिर यहां पर इसको agree कर देना और अपना capture भरना और get OTP जैसे आप get OTP पर click करेंगे आपके mobile पर OTP आ जाएगा और OTP confirm करते हैं तो बस आपका जो registration का process है वो complete हो जाता है और फिर उसके बाद आपने DMAT account के लिए process करना हो उसके लिए मैंने आपको बताई दिया है कि उसके लिए आप मिलको call करें क्योंकि DMAT account कभी आप खुछ से खोलने लग जाते हैं तो प्रॉपर कई बार account नहीं बनता या आप गलत प्लान चूज कर लेते हैं जिसके कारण आपको charges पढते हैं इसलिए experience persons के साथ ही आपको DMAT account खुलवाने चाहिए और दोस्तों इसके साथ अगर जो लोग नए investor हैं जिनका अभी LIC प्लान भी नहीं लिया वो भी मिर से contact कर सकते हैं उनकी LIC की policy मैं करने में help करूँगा और क्योंकि दोनों चीजे मेरे पास available हैं और DMAT account भी मैं आपका खोलने में मदद करूँ उमीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आएगी थैंक्स वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें वीडियो को लाइक करें थैंक्स